दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों से बात करेंगे samsung की एक और नई फ़ोन के बारे में, जिसका नाम है Samsung Galaxy M33 5G, जो कि 2 अप्रैल को अमेज़न से आप ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम आप लोगों से बात कर लेते हैं ये फ़ोन कैसा रहने वाला है, ये फ़ोन आपको लेना चाहिए या नहीं, इस फ़ोन का कैमरा, इस फ़ोन की बैटरी, इस सब के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। अगर वीडियो पे नए आए हैं तो चैनल कर लीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो करते हैं शुरू। दोस्तों, इस फ़ोन की अगर डिज़ाइन के बारे में बात कर लेते हैं तो बैक में आपको प्लास्टिक की बैक मिलेगी, प्लास्टिक का फ्रेम मिलेगा और इसके साथ आपको वाटर ड्रॉप नॉच के साथ ये डिस्प्ले आने वाली है और इसके साथ फिंगरप्रिंट स्कैनर और बैक में आपको स्क्वायर शेप में आपको क्वाड एयर कैमरा मिलेगा, उसके साथ एलईडी फ्लैश और नीचे में samsung की ब्रांडिंग। अगर डिज़ाइन के बारे में बात करें तो इस फ़ोन का डिज़ाइन डिसेंट रहने वाला है। साथ इस फ़ोन में आपको 6.6 इंचेस की आपको टीएफटी पैनल देखने को मिलता है, जो कि फुल एचडी प्लस डिस्प्ले के साथ आता है। अगर आप वीडियो कंज्यूम करते हैं तो ये फ़ोन, ये डिस्प्ले आपके लिए डिसेंट रहने वाला है। अगर आप गेमर हैं तो ये फ़ोन आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, क्योंकि इस फ़ोन में आपको 120 गीगाहर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट के साथ ये डिस्प्ले आती है और इसके साथ आपको कोरिलिंग का गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन आगे में देखने को मिल जाएगा और इसके साथ आपको, और इसके साथ इस फ़ोन में आपको साइड में आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिल जाएगा। अगर डिस्प्ले के बारे में बात कर ले और डिज़ाइन के बारे में तो ये फ़ोन डिसेंट रहने वाला है, क्योंकि इस फ़ोन में आपको टीएफटी पैनल देखने को मिलता है। तो इसी के साथ इस फ़ोन की अगर प्रोसेसर के बारे में बात कर लेते हैं तो इस फ़ोन में आपको एक्सिनोस का 1280 का प्रोसेसर देखने को मिलेगा, जो कि 5 नैनोमीटर पे बेस्ड है, जो कि हीटिंग इशू इस फ़ोन में नहीं आएगी और, और परफॉर्मेंस काफ़ी तगड़ा मिलने वाला है इस फ़ोन में। और वो ग्रीन, ब्राउन और ब्लू के साथ ये फ़ोन आएगा, जो कि कलर वेरिएंट काफ़ी अच्छा रखा है samsung. इसी के साथ इस फ़ोन के कैमरा के बारे में बात कर लेते हैं तो कैमरा भी आपको डिसेंट मिलने वाला है, जो कि स्क्वायर शेप में क्वाड एयर कैमरा आता है, जिसका कि मेन लेंस होगा 50 मेगापिक्सल का और इसके साथ 5 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस, 2 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस देखने को मिलेगा, जो कि तीन कैमरा काफ़ी अच्छा नहीं है, एक ही कैमरा काम के लायक है। और दोस्तों, इसके सेल्फी में आपको वाटर ड्रॉप नॉच के साथ सेल्फी कैमरा आता है, जो कि आपको 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा आपको मिलेगा। तो कैमरा एक्सपीरियंस काफ़ी डिसेंट रहने वाला है। और इसी के साथ इस फ़ोन की अगर बैटरी के बारे में बात कर लेते हैं तो बैटरी में आपको 6000 एम एच का बड़ा बैटरी देखने को मिलेगा और इसके साथ 25 वाट का सुपर फास्ट चार्जिंग ये फ़ोन सपोर्ट करता है, लेकिन ये ये चार्जर आपको अलग से लेना पड़ेगा क्योंकि बॉक्स में आपको चार्जर नहीं मिलेगा। और इसके साथ रैम वेट के बारे में बात कर लेते हैं तो इस फ़ोन में आपको दो रैम वेट के साथ ये फ़ोन आएगा, जो कि है six G B one twenty eight G B और इसके साथ eight G B one twenty eight G B के साथ ये फ़ोन आएगा, जो कि एंड्रॉयड ट्वेल्व पे बेस्ड होगा और इसके साथ वन you I four point one का आपको इंटरफेस देखने को मिल जाएगा इस फ़ोन में। तो ओवरऑल इस फ़ोन के बारे में बात करें तो ये फ़ोन डिसेंट रहने वाला है और इस फ़ोन के प्राइस के बारे में बात करें तो samsung अभी तक कोई लीक नहीं निकाला है कि ये फ़ोन कितने प्राइस में लॉन्च होगा। वैसे samsung इस फ़ोन को अमेज़न पे लॉन्च करने वाला है दो तारीख को बारह बजे ये फ़ोन का लॉन्च इवेंट है। तो दोस्तों बस वीडियो में इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। इस वीडियो को अगर लाइक नहीं किए तो लाइक कर दीजिए, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिएगा, क्योंकि इसी तरह की लेटेस्ट वीडियो मैं आप लोग के लिए सबसे पहले लेके आता रहता हूँ। तो तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।